Hi friends, welcome back to our channel. मैं हूँ श्वेता सिंह और आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ दादी माँ का पुराना घरेलू नुस्खा। तो आज मैं मेरी दादी के पिटारे से एक नुस्खा आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। जैसा कि इस टाइम पे मौसम ठंडा और गर्म दोनों चल रहा है, रात में ठंडा रहता है और सुबह में काफ़ी गर्मी होती है। इस वजह से ना बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी की शिकायत सबको हो रही है। तो चलिए बना लेते हैं इस नुस्खे को। यहाँ पे मैंने एक पैन रखा है, उसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच सौंठ पाउडर और उसके बाद दो चुटकी डाल देंगे नमक। इन सब चीज़ों को डालने के बाद अब गैस को ऑन कर लेंगे और इसे हम थोड़ी देर तक सेक लेंगे, यानी कि रोस्ट कर लेंगे। इस टाइम पे गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखना है और पाँच मिनट तक हम इसे ऐसे ही अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। और धीमी आंच पे पाँच मिनट तक रोस्ट करेंगे ना, उसके बाद इसमें हल्की हल्की खुशबू आना शुरू हो जाएगा। तो उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे गुड़। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। इस समय जो मौसम चल रहा है, ऐसे मौसम में सबके घर पे सबको सर्दी, खांसी, जुकाम हो रहा है और खांसी की वजह से ना रात को नींद नहीं आती है, बार-बार गले में खराश होती है, खुजली होती है और खांसी आना स्टार्ट होती है। तो मेरे घर में सबको ये प्रॉब्लम थी। फिर मैंने अपने दादी का ये नुस्खा ट्राई किया, सबको बहुत ज़्यादा आराम मिला। मैंने सोचा आप सबके साथ भी इसे शेयर करूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे गुड़। ये जो गुड़ है वो हमारे गांव का है, तो 250 ग्राम के लगभग गुड़ इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। तो ये आप देख रहे हैं कि पैन बिल्कुल हीट है, गुड़ डालते ही अच्छे से मेल्ट होना शुरू हो चुका है। तो बस एक बार ये अच्छे से मेल्ट हो जाए ना, तो सारी चीज़ें इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। इसी तरीके से ये घरेलू नुस्खा बनके तैयार होगा। वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसे बच्चे बड़े सब खा सकते हैं, खाने में भी अच्छा लगता है और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो गुड़ है पूरा सब चीज़ों के साथ में अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो बस थोड़ी देर तक इसे ऐसे ही लगातार चलाते हुए हमें पकाना है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ना इसमें अच्छे से पूरा जैसे बॉयल आता है वैसे आना शुरू हो चुका है। और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे हमें ऐसे ही लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच घी। और अब मैंने गैस को बंद कर दिया है। घी डालने के बाद ये जब तक हल्का ठंडा ना हो तब तक इसे ऐसे ही लगातार चलाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं इसे मैं ऐसे ही लगातार चला के ठंडा कर ले रही हूँ। जब ये हल्का सा गर्म रहेगा तो इसकी छोटी-छोटी गोलियां बना के रख लेंगे।
तो अभी मैं इसकी गोलियाँ बना के दिखाती हूँ। जब ये ठंडा हो चुका था तो मैंने इसकी गोली बना ली है और बहुत ही आसानी से बन सकता है। इसे आप बना के रख लीजिए और जब भी खांसी आए तो इसे जैसे हम लोग टॉफ़ी चूसते हैं ना, वैसे मुँह में रखना है। इसे बड़े बच्चे सब खा सकते और कितना भी ज़्यादा आपको कफ हो, खांसी हो, दिक्कत हो, गले में खराश हो, इसे आप लेना शुरू करिए, आपको बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। बस इस बात का ध्यान रखना है, जब भी आप इसका इस्तेमाल करें तो पानी नहीं पीना है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपने फैमिली का ध्यान रखें। Bye bye.